तो बचपन से जो प्याज खाई है ना, वो आपके पसीने से बनी हुई प्याज खाई है। हम तो आप ही के यहां से आती थी जो प्याज, उसी पे गुजारा करते थे। जिन किसानों ने बचपन से मुझे प्याज खिलाई है, उन किसानों का भला करने के लिए दिल्ली में बैठी हुई सरकार कभी कोई कमी नहीं रखेगी।
बिल्कुल सही कहा, कोई भी कमी, कोई भी कसर यहाँ पर नहीं छोड़ी गई है। पिछले दिन से एक न्यूज़ वायरल हो रही है और बहुत ही भयानक मुद्दा है ये इस समय का। काफ़ी कुछ प्रभाव जो है किसानों की आर्थिक स्थिति पर इस डिसीजन से पड़ने वाला है। तो यहाँ पर मैं सीधा सा कहना चाहूँगा कि सभी अपने जितने भी किसान भाई हैं, थोड़ी सी एकता का परिचय दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों एक्सपोर्ट ड्यूटी एकदम से लगाना और यहाँ पर जो ये डिसीजन लेना, ये प्रत्यक्ष रूप से किसानों के लिए नहीं है, लेकिन प्रत्यक्ष रूप से इसको जो नुकसान होगा वो किसानों का होगा। इसको हम समझते हैं दोस्तों कि पहले जब एक्सपोर्ट यहाँ से किया जाता था तो उस पर कोई एक्सपोर्ट ड्यूटी नहीं थी, व्यापारी जितना चाहे एक्सपोर्ट कर सकता था और अपना माल बेच सकता था, जिससे कि किसानों को अच्छा सा लाभ मिल सके। लेकिन दोस्तों अभी वर्तमान समय में यहाँ पर महंगाई को लेके एक मुद्दा उठा था, जिसमें पिछले दिनों टमाटर एकदम से महंगे हो गए थे। इसके बाद अब जो है कुछ रिपोर्टर और कुछ मीडिया वालों का आ, कहना है कि प्याज एकदम से महंगा हो जाएगा यहाँ पर और जो है स्टॉक नहीं है। तो मैं उन मीडिया वालों से, आ, उन पेपर वालों से ये कहना चाहूँगा कि जब प्याज एक रुपये दो रुपये किलो में आ, बिक रहा था तब आप कहाँ गए थे? सड़क पर लोग प्याज फेंक रहे थे। कुछ दिन पहले जब टमाटर महंगे नहीं हुए थे, उसके पहले यहाँ पर जो है टमाटर के जो रेट थे वो करीबन दस रुपए में चार किलो टमाटर मिल रहे थे। तो आप उस समय कहाँ थे? आपकी हेडलाइन उस समय यहाँ पर अखबार में नहीं छपी थी। तो मैं उन सभी जो है मीडिया के प्रभारियों से कहना चाहूँगा कि आप थोड़ा सा सोच समझ कर कुछ भी यहाँ पर पब्लिकली कीजिए, क्योंकि ये कोई एक पार्टी का सवाल नहीं है या फिर किसी पार्टिकुलर एक यहाँ पर एक देश का सवाल नहीं है। ये पूरे जो भी स्टेट में जहाँ पर किसान लोग बिलोंग करते हैं उन सभी के आर्थिक जीवन से जुड़ा हुआ मुद्दा है। तो आप इस चीज़ को थोड़ा सा समझिएगा। एक्सपोर्ट ड्यूटी एकदम से चालीस परसेंट कर दी गई है, यानी कि दोस्तों सीधा सा हम इस चीज़ को समझते हैं कि यदि कोई व्यापारी यहाँ से दस लाख का माल खरीदता है, यानी कि किसी मंडी से दस लाख का माल एक्सपोर्ट क्वालिटी के लिए खरीदता है, तो उसको लगभग लगभग चार लाख रुपए तो एक्सपोर्ट ड्यूटी भरना पड़ेगी, उसके बाद वो व्यापार कर सकता है। तो यानी कि दोस्तों इतना जोखिम उठाकर इतनी महंगी एक्सपोर्ट ड्यूटी वो अदा करके बिज़नेस नहीं कर पाएगा। ये थोड़ा सा आप चीज़ को समझिएगा। तो इसका सीधा सा जो खामियाजा है वो हम सभी किसान भाइयों को भुगतना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों वो एक्सपोर्ट ड्यूटी उसमें इंक्लूड करेगा किसान के भाव में। आप इस चीज़ को थोड़ा सा समझिएगा। मैं यहाँ से यही कहना चाहूँगा कि आप सभी इस निर्णय का विरोध कीजिए और एकता का परिचय दीजिए, क्योंकि दोस्तों जब जब भी रेट इन्होंने बढ़ाए हैं, जैसा कि पेट्रोल डीजल के रेट बढ़े हैं तो हमने कुछ नहीं कहा, फर्टिलाइज़र के रेट इन्होंने बढ़ाए तो हमने कुछ नहीं कहा, इंसेक्टिसाइड, हर्बिसाइड और इनके रेट इन्होंने बढ़ाए तो हमने कुछ नहीं कहा। तो यहाँ पर इनको कोई अधिकार नहीं है कि किसानों की उपज के बारे में तोल भाव करे। मेरा सीधा सा यही कहना है कि आप किसी भी पार्टी से बिलोंग करते हैं, मुझे कोई भी उससे लेना देना नहीं है, लेकिन दोस्तों मैं किसान का बेटा हूँ और किसानों के हक की बात यहाँ पर मैं करूँगा। तो मैं यहाँ जहाँ से एमपी से बिलोंग करता हूँ तो एमपी से भरपूर विरोध यहाँ पर सरकार के प्रति कर रहा हूँ और सरकार ने ये जो निर्णय लिया है मैं इसकी बहुत निंदा करता हूँ, क्योंकि ये किसानों की आर्थिक जीवन से जुड़ी एक बहुत ही बड़ी गंभीर समस्या है। आप इस बारे में क्या अपना विचार रखते हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिएगा, स्वतंत्र कमेंट कीजिएगा, कोई यहाँ पर दबाव नहीं है। अगर आप वाकई में किसान हैं और किसान हित की अगर बात करते हैं तो हमें एकता का परिचय यहाँ पर देना पड़ेगा। एक्सपोर्ट ड्यूटी लगाने का यहाँ पर कोई मोल भाव नहीं हो जाता है, क्योंकि एक्सपोर्ट ड्यूटी लगाने से किसानों को ज़्यादा एकदम से नुकसान यहाँ पर हो रहा है। तो आप इस चीज़ को समझिएगा। इसी के साथ में एक वीडियो क्लिप में यहाँ पर ऐड कर रहा हूँ, जो कि महाराष्ट्र से यहाँ पर जो हमारा प्याज उत्पादक संगठन है उसके अध्यक्ष दिघोले साहब ने हमें जारी किया है और उन्होंने भी यहाँ पर यही निर्देश दिए हैं कि आप मंडियों में जो है प्याज ले जाने से थोड़ा सा ब्रेक कीजिएगा, विरोध कीजिएगा, किसान लोग समझने की कोशिश कीजिएगा। तो आप वीडियो को ज़रूर देखिएगा। और
केंद्र सरकार ने प्याज के निर्यात पर 40 प्रतिशत निर्यात शुल्क लगा के आज बहुत गलत निर्णय लिया है। इसके चलते महाराष्ट्र और देश के प्याज उत्पादक किसानों का भारी नुकसान होगा। महाराष्ट्र में और देश में ओले गिरने से और बेमौसमी बारिश में प्याज उत्पादकों का पहले ही बहुत नुकसान हो चुका है। जिन जिन किसानों ने अपना प्याज स्टोरेज में भंडारण में रखा है, उन किसानों का आधे से ज्यादा प्याज वहां खराब हुआ है। बचा हुआ प्याज जिससे किसानों को थोड़ा कुछ अभी प्रॉफिट होने वाला था, उसी वक्त केंद्र सरकार ने ये निर्णय लेके अभी अपना जैसा बांग्लादेश, मलेशिया, सिंगापुर, कोलंबो और और जगह जो प्याज की निर्यात होती थी वो निर्यात इस कारण कम हो जाएगी और देश में प्याज के दाम गिरेंगे जो बढ़े ही नहीं थे, क्योंकि प्याज के जो लागत मूल्य है वो ढाई हजार से अधिक है और जो प्याज स्टोरेज में रखते हैं उसका नुकसान अगर उसमें पकड़ा जाए तो प्याज का जो खर्चा है वो तीन हजार से अधिक हो गया है। जब प्याज के दाम छह हजार सात हजार रुपए क्विंटल हो जाते तब अगर ये निर्णय लिया जाता तो कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन आज के तारीख में पूरे देश में प्याज के जो दाम है, एवरेज दाम है, वो डेढ़ हजार से लेकर दो हजार तक है और इतने कम दाम में अगर ये निर्यात जो है शुल्क वो चालीस प्रतिशत बढ़ा दिया है, इसका दूसरा मतलब ये है कि प्याज की अघोषित निर्यात बंदी केंद्र सरकार ने कर दी है। इसके चलते हुए पूरे देश के प्याज उत्पादकों में बहुत गुस्से का माहौल है और पूरे देश में रेल रोको, रास्ता रोको और मंत्री और एमएलए और एमपी लोगों को पूरे देश में घूम, घूमने नहीं दिया जाएगा। ये महाराष्ट्र प्याज उत्पादक संगठन की ओर से इशारा दिया जाता है। इसके कारण तुरंत केंद्र सरकार ने ये जो निर्णय लिया है वो पीछे लेना चाहिए, नहीं तो सरकार को ये खामियाजा भुगताना पड़ेगा।